किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। आजकल आप सभी जानते हैं कि देश के अधिकांश भागों में बहुत वर्षा हो रही है और अगर पानी निकासी का उचित प्रबंधन न किया जाए तो आपके पौधों को बहुत नुकसान हो सकता है और इसमें क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं। किसान साथियों, मुझे कुछ किसान भाई हमारे ग्रुप में और मुझे कुछ फ़ोटो भेजते रहते हैं कि जी मेरे पत्ते गिर रहे हैं, मेरा पौधा पीला पड़ गया है और ये अधिक समस्या है। आइए थोड़ा इनका अवलोकन करते हैं और एक से दो मिनट के लिए ये जो लोगों ने फ़ोटो भेजी है और वीडियो आई है, जरा इनको देखिए। किसान साथियों, अभी आपने देखा कि जिन किसानों ने अगर पानी निकासी का उचित प्रबंधन नहीं किया तो अगर पानी 24 घंटे से अधिक पौधों के पास ठहर गया तो आपके पौधों में जो दो तरह की बीमारियां हैं उनकी जड़ों में एक फंगस की और एक बैक्टीरियल बीमारी, ये अवश्य होनी लगभग निश्चित है अगर आपने उचित प्रबंधन नहीं किया। आपको याद होगा कि पहली वीडियो में मैंने ये बताया था कि बरसात आने से पहले आप कुछ ड्रिंचिंग अवश्य करें, जो मैंने ड्रिंचिंग की वीडियो में बताई थी।
किसान साथियों, बरसात शुरू होने से पहले आपको ये सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि कितनी भी बारिश हो, आपके पौधों के तनों को पानी टच नहीं करेगा। पहली है, अगर वो किसी कारण से टच कर भी गया, यानी उसे छू भी गया, तो आप इस तरह पानी की निकासी का प्रबंध करेंगे कि वो पानी जल्दी से जल्दी खेतों से निकल जाए, नहीं तो आपके पौधों में मोर्टेलिटी बढ़ जाएगी और पौधे खराब होना शुरू हो जाएंगे। किसान साथियों, इस पर काफ़ी चर्चा हुई। कुछ किसान भाई क्या करते हैं कि पौधे की तने पर मिट्टी चढ़ा देते हैं। मिट्टी कभी भी कोनिकल नहीं चढ़ानी चाहिए कि जैसे आप एक ऊंचा सा एक कोन बना दो, ये नहीं चढ़ाएं। उसके चारों तरफ पौधे की उम्र के अनुसार इस तरह से थोड़ा ऊंचा करें कि लगभग छः इंच भी अगर खेत में पानी भर जाता है तो तने पर पानी न छुए। और दूसरा, जिनके यहाँ जल भराव की अधिक समस्या है, जो खेत नीचे हैं, वो एक काम ये कर सकते हैं कि अपनी दो लाइनों के बीच में एक एक गहरी नाली बना सकते हैं, जिससे कि जितना भी पानी हो उस नाली के द्वारा कहीं पर निकल जाए। और अगर आपका खेत सभी खेतों के से नीचा है तो आपको अपने बाग में एक प्रबंधन ऐसा अवश्य करना चाहिए कि जिससे पानी का बचाव भी हो, खेत की मिट्टी भी न जाए। उसके लिए आप पानी को संग्रहित करने का इलाज करिए, यानी एक ऐसी जगह बनाइए जहां पर पानी बरसात का सब जाए और वो एक छोटा सा बोरिंग कराइए वहां पर और पानी नीचे ज़मीन में चला जाए। इससे आपके आसपास का पानी का लेवल भी बढ़ेगा और पौधों को कोई नुकसान भी नहीं होगा। किसान साथियों, अगर अधिक बारिश हो गई, दो दिन तक बारिश हो गई, तो क्या करेंगे आप? अगर आपने शुरू में कुछ तैयारी की है, जैसे मैंने अपने खेत में जो गर्मियों में है काफ़ी कई बार मैंने गहरी जुताई करवाई। उस गहरी जुताई से क्या होता है कि ज़मीन के जो विषाणु हैं वो गर्मी में ख़त्म हो जाते हैं और जो हमारी कैपिलरीज हैं, जो ऊपर से पानी पड़ता है और ज़मीन में जाता है, वो खुल जाती है। तो मेरे खेत में कितनी भी बारिश हो जाए तो 10 मिनट के बाद आपको वहाँ पर पानी नहीं मिलेगा। एक तो ये काम करना चाहिए कि गर्मियों में अपने खेत की गहरी जुताई अवश्य करें और कई बार करें। दूसरा ये करें कि अगर पानी भर भी गया तो जैसे ही पानी निकलता है और आप खेत में जा सकते हैं तो ये दो दवाइयों की ड्रिंचिंग अवश्य करें। पहली है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, जो हम बताते हैं कि तीन ग्राम प्रति लीटर, और एक है प्लांटोमाइसिन। प्लांटोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है जिसका एक दशमलव दो पाँच यानी वन पॉइंट टू फाइव ग्राम प्रति लीटर आपको लेना है। इन दोनों का घोल बनाइए, पौधों की उम्र के अनुसार उनकी जड़ों में दीजिए। और उसके पाँच दिन बाद एक और दवाई आती है सिजेंटा की रिडोमिल गोल्ड। रिडोमिल गोल्ड को ढाई ग्राम प्रति लीटर आप पानी में घोलिए और उनकी जड़ों में दीजिए।
इन दोनों दवाइयों के देने से आपके जितने भी फंगस जनित रोग हैं नहीं होंगे और जो बैक्टीरियल के कारण जो रोग होंगे वो भी नहीं होंगी, जड़ गलन नहीं होगा, फाइटोफथोरा नहीं आएगा और बैक्टीरियल विल्ट जो एक तरह से जो पैराविल्ट होता है जिससे पौधा एकदम से आपको मरना शुरू हो जाता है, वो भी नहीं होगा। किसान साथियों, राजस्थान और गुजरात के कुछ हिस्सों में जहाँ पर रेतली ज़मीन है, मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि किसान भाई जिन्होंने नींबू के पौधे लगाए हुए हैं वो नींबू के पौधे के आसपास एक गड्ढा बना देते हैं और वहाँ पर ड्रिप होती है, जिससे ड्रिप का पानी उस गड्ढे से बाहर ना जाए। किसान साथियों, ये तरीका गलत है। आपका जो ड्रिप का पानी होगा वो जब वहाँ पर इकट्ठा होगा वो तने को छुएगा और आपके पौधे में अनावश्यक रूप से ही आपका जड़ गलन का रोग होगा और पौधा स्वस्थ नहीं होगा। इसकी बजाय क्या कर सकते हैं आपके पौधे के पास वहाँ समतल रहने दीजिए, उससे लगभग जब छोटा पौधा हो छः इंच दूर ये कार्य करे और वहाँ पर ड्रिप होनी चाहिए ताकि इसके चारों तरफ पानी घूमे और पौधे के पास नमी पहुँचे। चूँकि पौधे के जो भोजन वाली जड़ें होती हैं और जो पानी की जड़ें होती हैं वो पौधे से दूर होती हैं, तने के पास नहीं देना चाहिए। ये देखिए कि इस किसान ने कितना अच्छा थाला बनाया हुआ है। आपको इस प्रकार से कार्य करना चाहिए। तो जो किसान भाई ये सोचते हैं कि हमारे यहाँ पानी जल्दी ड्रिंच हो जाता है, उनको दो कार्य करने हैं। एक तो पौधे से तने से दूर ये गड्ढा बनाना है और दूसरा कार्य यह करना है कि उन्हें जो आपका गोबर का खाद है उसकी अधिक मात्रा यूज करनी है। जब वो इतना प्रयोग करेंगे तो उससे जो बाद में ह्यूमस बचती है उससे पानी को संग्रहण करने में या उसके पानी की धारण क्षमता आपकी ज़मीन की बढ़ती जाएगी और कुछ साल बाद बहुत अच्छे पौधे होंगे। आपको ये भी ध्यान रखना।
किसान साथियों।
आज मैंने आपको वर्षा ऋतु से जल भराव के कारण होने वाली पौधों में क्या सावधानी रखनी है उसके बारे में बताया। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपने कमेंट अवश्य लिखें। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।